दोस्तों, Pani ki tanki के अंदर क्या होता है, आज हम इस वीडियो में यही देखने वाले हैं। पानी की टंकी water supply प्रोजेक्ट के अंदर आती है। इन प्रोजेक्टों में लोगों के घरों तक शुद्ध पानी पहुंचाया जाता है। ये वीडियो देखने के बाद आपको भी पता होगा पानी की टंकी के अंदर क्या होता है। वीडियो शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और और पूरी वीडियो देखें, आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी मिलेगी। टंकी के अंदर चार प्रकार के पाइप होते हैं, जैसा कि आपको oht की ड्राइंग में नजर आ रहा होगा। ड्राइंग को अपन लास्ट में समझेंगे, अभी हम टंकी के अंदर चलते हैं। ये जो आपको सामने दिख रहा है इसे मैनहोल कहते हैं। इसका उपयोग टंकी के मेंटेनेंस वर्क के लिए किया जाता है। मैनहोल का स्टैंडर्ड साइज 600 मिलीमीटर बाय 750 मिलीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। हम इसी से अंदर जाएंगे। टंकी में चार प्रकार के पाइप होते हैं: inlet, outlet, overflow, scour pipe. Inlet pipe से पानी टंकी में आता है। घरों तक पानी पहुंचाने के लिए आउटलेट पाइप का उपयोग किया जाता है। अधिक पानी आने पर अतिरिक्त पानी ओवरफ्लो पाइप से बाहर निकल जाता है और स्कावर पाइप का उपयोग टंकी की सफाई के लिए किया जाता है। इनलेट पाइप का लेवल मिनिमम 50 मिलीमीटर ऊपर होना चाहिए ओवरफ्लो पाइप से, जिससे इनलेट पाइप से आने वाला अधिक पानी ओवरफ्लो के लेवल से ऊपर जाते ही पानी ओवरफ्लो पाइप से निकल जाए। ये जो 50 मिलीमीटर के लेवल में अंतर है, ये आपको सामने पाइप में नजर आ रहा होगा। और दोस्तों, इनलेट पाइप और ओवरफ्लो पाइप में डायमीटर का अंतर होना चाहिए। हमेशा ओवरफ्लो पाइप का डायमीटर अधिक होगा। आउटलेट पाइप से पानी डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क में जाता है, जो कि आपके घरों तक पानी पहुंचाने के लिए डाली जाती है। आउटलेट पाइप का डायमीटर स्कावर पाइप से अधिक होना चाहिए और आउटलेट पाइप में बेल माउथ के ऊपर कास्ट आयरन या स्टेनलेस स्टील की जाली होनी चाहिए, ताकि मेंटेनेंस के दौरान कोई दुर्घटना ना हो। और दोस्तों, आउटलेट पाइप कम से कम 50 मिलीमीटर ऊपर होना चाहिए स्लैब लेवल से, ताकि उसमें अनवांटेड इंप्योरिटीज ना जाए। और स्कावर पाइप टंकी की सफाई के लिए उपयोग में आता है। दोस्तों, आइए अब हम ड्राइंग में देखते हैं। इनलेट पाइप का लेवल ओवरफ्लो पाइप से 50 मिलीमीटर ऊपर है, जिससे इनलेट पाइप पर वाटर हैमर इफेक्ट नहीं होगा। इट मीन्स कि रिवर्स वाटर इनलेट पाइप से नहीं जाएगा, तो पाइप डैमेज होने का कोई चांस नहीं होगा। और दोस्तों, अतिरिक्त पानी ओवरफ्लो पाइप से सीधे ड्रेन में निकल जाएगा। वाटर लेवल और स्लैब के बीच की खाली जगह को फ्री बोर्ड कहते हैं। फ्री बोर्ड 500 मिलीमीटर का होना चाहिए। फ्री बोर्ड ना देने से स्लोशिंग वेव का खतरा रूफ स्लैब पर होता है।
इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें, दोस्तों को शेयर करें।